Hello friend, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं embryogeny ऑफ sea star. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो embryological development होते हैं sea star में वो इनडायरेक्ट टाइप के होते हैं, बिकॉज इनका जो बर्थ फॉर्म होता है it's very much differ from the adult form and इसमें बहुत सारी और दो टाइप की लार्वल stages इंक्लूड होते हैं इनकी embryological development में। तो कौन-कौन से stages आते हैं? आफ्टर fertilization जाइगोट बन जाता है और जाइगोट बन जाने के बाद उनमें होता आते हैं नेक्स्ट स्टेज जो होता है क्लीवेज का। क्लीवेज में मोरुला स्टेज आती है, देन मोरुला में कुछ रीअरेंजमेंट हो जाती है और बन जाता है ब्लास्टुला। देन ब्लास्टुला स्टेज के बाद जो नेक्स्ट स्टेज होती है वो होती है गैस्ट्रुला की स्टेज, और गैस्ट्रुला बन जाने के बाद वहाँ पे आती है दो टाइप की लार्वल stages. जो फर्स्ट होती है bipinnaria larva, और bipinnaria larva बन जाने के बाद उसमें कुछ और मॉडिफिकेशन हो जाते हैं उसके स्ट्रक्चर में और बन जाता है brachiolaria larva. और brachiolaria larva बन जाने के बाद उनमें होती है metamorphosis और अडल्ट फॉर्म हो जाता है। तो यहाँ पे हम अगर डायग्रामेटिकली देखें तो क्या हो जाएगा, ये जो sea star होते हैं इनमें एक्सटर्नल टाइप का fertilization होता है, बिकॉज इनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं वो प्रिमिटिव टाइप के होते हैं, इनमें किसी भी टाइप का कॉपुलेटरी ऑर्गन और एसेसरी ग्लैंड प्रेजेंट नहीं होती। तो ये एनिमल क्या करते हैं, जो अपना रिप्रोडक्शन होता है, रिप्रोडक्शन में क्या कर देते हैं, गैमेट का प्रोडक्शन कर देते हैं और गैमेट का प्रोडक्शन कर दे, करने के बाद जब ये मैच्योर हो जाएंगे तो वो क्या कर देंगे, अपने गैमेट को ड्यूरिंग ब्रीडिंग सीजन वो सी वाटर में शेड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है मेल अडल्ट और ये है फीमेल अडल्ट। जब ये पूरे मैच्योर हो जाएंगे तो अपने गैमेट का फॉर्मेशन कर देंगे और गैमेट फॉर्मेशन कर देने के बाद ब्रीडिंग सीजन में वो अपने गैमेट को सी वाटर में छोड़ देंगे और डिस्चार्ज कर देंगे। और गैमेट डिस्चार्ज कर देने के बाद क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा इनका यूनियन और fertilization हो जाएगा। और fertilization हो जाने के बाद यहाँ पे बन गया है जाइगोट जो यूनिसेलुलर है। और जाइगोट बन जाने के तुरंत ही बाद वहाँ पे बन जाता है एक मेम्ब्रेन, जिसे हम fertilization मेम्ब्रेन कहते हैं, जो पॉलीस्पर्मी को प्रिवेंट कर देता है। देन जाइगोट में बन जाने के बाद नेक्स्ट होता है क्लीवेज। यहाँ पे क्लीवेज की स्टेज होती है और क्लीवेज हो जाने के बाद कुछ इस तरह क्या हो जाएगा, यहाँ पे सेल का बंच बन जाएगा जिसे हम मोरुला कहते हैं। देन मोरुला के बाद होता है ब्लास्टुला स्टेज और ब्लास्टुला के बाद आती है गैस्ट्रुला। यहाँ पे अर्ली गैस्ट्रुला स्टेज है और लेट गैस्ट्रुला भी स्टेज है। देन गैस्ट्रुला बन जाने के बाद आता है नेक्स्ट स्टेज जो लार्वल स्टेज होता है। यहाँ पे bipinnaria larva बन गया है, एक है अर्ली bipinnaria larva, देन वो कन्वर्ट हो जाएगा लेट पिनारिया bipinnaria larva में और नेक्स्ट वो कन्वर्ट हो जाएगा इनटू brachiolaria larva. और brachiolaria larva बन जाने के बाद ये जो rudiment है वो ब्रेक हो जाएगा और वो सी के बॉटम में और सॉलिड सबस्ट्रेटम में जाके चिपक जाएगा और अडेर कर देगा, अटैच हो जाएगा और वहाँ पे हो जाएगी metamorphosis स्टार्ट। और metamorphosis हो जाने के बाद ये यंग वन बन जाएगा। तो हम देखते हैं स्टेप बाय स्टेप एक कैसा होता है एम्ब्रियोजेनेसिस ऑफ sea star. तो ये जो sea star है इनका जो fertilization होता है वो एक्सटर्नल टाइप का होता है। तब ये क्या कर देंगे, बोथ मेल एंड फीमेल क्या कर देंगे, ब्रीडिंग सीजन में अपने गैमेट को शेड कर देंगे इनटू सी वाटर और वहीं पे क्या हो जाएगा, गैमेट का यूनियन हो जाएगा। तो ये है मेल और ये है फीमेल, अपने गैमेट को उन्होंने सी वाटर में डिस्चार्ज कर दिया है। और यूनियन हो जाने के बाद क्या बन जाएगा, जब एक और स्पर्म का यूनियन हो जाएगा तो जाइगोट बन जाएगा। और जाइगोट बन जाने के तुरंत ही बाद ये क्या कर देंगे, जाइगोट अपने ऊपर एक मेम्ब्रेन बना देगा जिसे हम fertilization मेम्ब्रेन कहते हैं। इससे क्या होगा, पॉलीस्पर्मी प्रिवेंट हो जाएगी। और पॉलीस्पर्मी का मतलब क्या होता है, पॉलीस्पर्मी का मतलब हो, होता है कि एक स्पर्म एंटर हो जाने के बाद अदर स्पर्म उस, उसी सेम एग में एंटर ना हो, इसलिए एक के ऊपर एक हार्ड ऐसी कवरिंग बना दी जाती है और एक मेम्ब्रेन बना दिया जाता है जिससे वो स्पर्म कवर पार नहीं कर सकती, उसके अंदर नहीं जा सकती उसे पार करके। तो ये fertilization मेम्ब्रेन जाइगोट बना देगा। ये जो जाइगोट होता है वो स्मॉल साइज का होता है और स्पेरिकल शेप में होता है, बिल्कुल about two millimetre in diameter इतना ही होता है। और इसमें जो यॉक की क्वांटिटी होती है वो वेरी लेस होती है और very little amount of yolk present होता है। देन जाइगोट बन जाने के बाद नेक्स्ट स्टेज आती है क्लीवेज की। और क्लीवेज में क्या होता है, जितना यॉक में सॉरी जितना एग में यॉक प्रेजेंट होता है इसके ऊपर होता है कि क्लीवेज किस टाइप का होगा। तो यहाँ पे यॉक वेरी लिटिल अमाउंट में होता है, तो यहाँ पे क्लीवेज जो होती है वो होलोब्लास्टिक एंड कंप्लीट टाइप की क्लीवेज हो जाएगी। और क्लीवेज हो जाने के बाद वहाँ पे सेल का स्मॉल बॉल बन जाएगा जिसे हम कहते हैं मोरिला। और ये जो सेल का बॉल होता है जिसे हम मोरिला कहते हैं वो कुछ इस तरह अरेंज हो जाएगा राउंड और स्पेरिकल शेप में और वहाँ पे बन जाएगा ब्लास्टुला। जो जो सेल्स होते हैं मोरुला के वो सिलिएटेड सेल्स होते हैं, तो ये कुछ इस तरह अरेंज हो जाएंगे सिंगल लेयर में, स्पेरिकल अरेंज हो जाएगा और यहाँ पे सेंटर में ये कैविटी फॉर्म कर देंगे जिसे हम ब्लास्टोसिल कैविटी कहते हैं। और ये जो ब्लास्टोसिल कैविटी होते हैं इनमें फ्लूइड होता है और वो होता है ब्लास्टोसिलिक सिलिक फ्लूइड। देन ब्लास्टुला बन जाने के बाद नेक्स्ट स्टेज जो होती है वो होती है गैस्ट्रुला। जब ब्लास्टुला में इम्बोलिक इन्वेजिनेशन होता है तो उनमें दो लेयर फॉर्म हो जाते हैं और वो कप लाइक दिखने लगता है। तो कुछ इस तरह क्या हो जाएगा, ये कप लाइक गैस्ट्रुला बन जाएगा। दो लेयर हो गए, यहाँ पे एक लेयर हो गया है, यहाँ पे एक लेयर हो गया है। जब ये इन्वेजिनेशन होता है तब क्या होता है, यहाँ पे दो लेयर फॉर्म हो जाते हैं। जो आउटर लेयर है यहाँ पे वो है एक्टोडर्म और जो इनर लेयर है वो है एंडोडर्म। और एक कैविटी भी यहाँ पे फॉर्म हो जाएगी, यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो ये जो कैविटी होती है इसे आर्किंटेरॉन कैविटी कहते हैं, जो इन्वेजिनेशन की वजह से यहाँ पे प्रेजेंट हो गई है और फॉर्म हो गई है। और यहाँ इस कैविटी के एक्सटीरियर साइड पे क्या हो गया है, एक ओपनिंग हो गई है क्रिएट और फॉर्म हो गई है, जिसे हम ब्लास्टोपोर कहते हैं। देन नेक्स्ट क्या होता है, जब गैस्ट्रुला बन जाता है, अर्ली स्टेज का गैस्ट्रुला, तब क्या होगा, वहाँ पे ब्लास्टोपोर बन गया है। और जब नेक्स्ट स्टेज में जाएगा, लेट गैस्ट्रुला स्टेज में जाएगा, तब वो जो ब्लास्टोपोर बन गया था ओपनिंग, उसका पोजीशन चेंज हो जाएगा। और इसका पोजीशन चेंज हो जाएगा तो इससे बन जाएगी larva की एनल ओपनिंग। और एनल ओपनिंग बन जाने के साथ में इसमें क्या हो जाएगा, ये जो वर्टिकल ट्यूब होती है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे और दो ओपनिंग हो जाएगी, जहाँ पे एक होगी माउथ की ओपनिंग और दूसरी होगी डोर्सल पोर। तो हमने देखा कि अर्ली स्टेज में सिर्फ एक ओपनिंग थी, वो थी ब्लास्ट ब्लास्टोपोर की। और लेट स्टेज में जब गैस्ट्रुला जाएगा तो वहाँ पे तीन ओपनिंग बन जाएगी, एक होगी एनल ओपनिंग और एक होगी माउथ की ओपनिंग और थर्ड होगी डोर्सल ओपनिंग। ऐसे तीन ओपनिंग यहाँ पे बन जाएगी। जब ये लेट गैस्ट्रुला स्टेज में जाता है तब क्या होगा, इसके मेसेनकाइम सेल्स होते, होते हैं वो बर्ड्स ऑफ हो गए into blastocoel from the archenteron. ये जो आर्केंटेरॉन कैविटी है यहाँ पे जो मेसेनकाइम सेल्स होगी ये क्या कर देगी, यहाँ पे बर्ड्स ऑफ कर देगी इनटू ब्लास्टोसिल। ये जो कैविटी होती है ब्लास्टोसिल कैविटी। और ये बर्ड्स ऑफ करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाएगा। आप देख सकते हैं ये है कुछ इस तरह है, इसमें ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर बना दिया है। और ये जो स्ट्रक्चर होता है वो डिफ्रेंशिएट होता है दो पार्ट में, जहाँ पे एक टर्मिनल पार्ट होता है और एक नैरो पार्ट होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह, ये है नैरो पार्ट और ये नैरो पार्ट क्या कर देगा, ये नैरो पार्ट ये ओपन हो जाएगा और ये कंटिन्यू करेगा ब्लास्टोपोर की तरफ, कम्युनिक-, कम्युनिकेट करेगा। और लेटर स्टेज में इससे बन जाएगा स्टमक और इंटेस्टाइन। लेकिन ये जो वाइड पार्ट होता है और ब्रॉड पार्ट होता है ये क्या कर देगा, वो एक्सपांड हो जाएगा ब्लास्टोसिल कैविटी में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे पूरा एक्सपांड हो जाएगा और लेटर स्टेज में वो कट हो जाएगा यहाँ से, और कट हो जाने के बाद वो बोथ साइड में आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे बोथ साइड में गिर जाएगा, और यहाँ पे वो फॉर्म करेगा सिलोमिक पाउचेस, जिससे आगे जाके बन जाएगी वाटर वास्कुलर सिस्टम और circulatory system. Then late gastrula stage के बाद क्या होगा, तो हमने देखा लेट गैस्ट्रुला स्टेज में लार्वल ओपनिंग बन गई थी, थ्री टाइप की ओपनिंग। देन जो लार्वल stages आएगी गैस्ट्रुला के बाद, तो फर्स्ट स्टेज होगी bipinnaria larva. और ये जो bipinnaria larva है तो आपने देखा कि जाइगोट से बनता है, ये गैस्ट्रुला से बनता है, तो गैस्ट्रुला किससे बनता है, जाइगोट से बनता है ड्यूरिंग developmentalstages. तो ये जाइगोट से बनता है, ये विद इन वन वीक में बन जाता है आफ्टर fertilization. fertilization हो जाने के बाद पूरे एक वीक में ये bipinnaria larva बन जाता है। तो आप अगर आप यहाँ पे देखें तो ये जो larva है इसके दोनों साइड सिमिलर है, तो ये जो larva होता है वो बायलैटरली सिमेट्रिकल होता है। इसकी बॉडी को अगर हम कट करें तो दोनों, दोनों साइड पे सिमिलर स्ट्रक्चर आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस larva में pre oral and post oral ciliated bands है, ये है प्री ओरल बैंड्स और ये है पोस्ट ओरल सिलिएटेड बैंड। जो सेल्स थे हमने देखे ब्लास्टुला में गैस्ट्रुला में वो सिलिएटेड सेल, तो यहाँ पे सिलिएटेड क्या हो गया, यहाँ पे बैंड्स बना देगा ये larva. और इसमें सिलोमिक एपेरेटस भी प्रेजेंट होते हैं और एलिमेंट्री कैनल भी प्रेजेंट होता है इनकी बॉडी में। यहाँ पे आप देख सकते हैं माउथ है, एनस है और यहाँ पे गट है, तो इसकी बॉडी में पूरा एलिमेंट्री कैनल प्रेजेंट होता है। और ये जो larva होता है ये फीड करता है डायटम पे। ये सिलेटेड जो बैंड होते हैं इसके मूवमेंट से वो क्या करते, करता है, अपने फूड को कैप्चर कर देता है। देन जो bipinnaria larva था तो उसमें हमने देखे कि कुछ सिलेटेड बैंड थे यहाँ पे, posterior ciliated band, pre ciliated, pre oral ciliated band and post oral ciliated band, ऐसे दो टाइप के बैंड थे। तो नेक्स्ट स्टेज में क्या हो जाएगा, जब वो brachiolaria स्टेज में जाएगा तो उनके जो साइड लोब्स थे वो bipinnaria के जो साइड लोब थे वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे, और इंक्रीज हो जाने के बाद वो लॉन्ग एंड स्लेंडर बन जाएंगे, larva के आर्म बन जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह ये बढ़ गए हैं, ये कुछ इस तरह बढ़ जाएंगे और इसके larva के आर्म बन जाएंगे। देन इसमें जो सिलोमिक प्रोलोंगेशन था वहाँ के जो टिप्स थे वहाँ पे एडेसिव सेल्स आ जाएगी, जिससे क्या होगा एडेजन में और जो larva जब अटैच हो जाएगा तब उसको हेल्प होगी अटैचमेंट के लिए। Then elevated adhesive glandular area present था at the base of the arm and it serve like a suckers. जो इसके इलेवेटेड यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आर्म्स थे, इलोंगेटेड हुए हुए जो आर्म्स थे, तो यहाँ पे क्या हो गया है एडेसिव ग्लैंडुलर एरिया है ये, यहाँ पे बेस पे जो आर्म है ये है इसका आर्म। तो यहाँ पे क्या करेगा ये सकर लाइक एक्ट होगा for the attachment to the substratum. Substratum को अटैच करने के लिए क्या कर देगा, सकर लाइक फंक्शन कर देगा ड्यूरिंग metamorphosis. और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे rudiment ब्रेक हो रहा है। देन नेक्स्ट स्टेज होती है वो है metamorphosis. तो metamorphosis कब होती है, जब बाइपिन सॉरी brachiolaria larva का rudiment ब्रेक हो जाता है तब क्या हो जाएगा, metamorphosis स्टार्ट हो जाएगी। और वो कब होगी, within six to seven week. Brachiolar larva क्या हो जाएगा, सेटल डाउन हो जाएगा। तो आपने यहाँ पे देखा कि ये जो larva है वो सेटल डाउन होगा एक सबस्ट्रेटम को, सबस्ट्रेटम पे, और सेटल डाउन हो जाने के बाद क्या करेगा, एक सॉलिड सबस्ट्रेटम को अटैच कर देगा अपने आर्म के हेल्प से। तो आर्म के हेल्प से वो अपने सबस्ट्रेटम पे बैठ जाएगा और इसको ग्रिप करके वहाँ पे सेटल हो जाएगा और अटैच हो जाएगा। देन अटैच हो जाने के बाद जो बायलैटरल सिमेट्रिकल larva था तो वो क्या हो जाएगा, रेडियल सिमेट्रिकल एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, इसमें उसमें metamorphosis हो जाएगी। और जो larva था उसमें जो ओपनिंग थे, एनल ओपनिंग थी, देन माउथ था और डोर्सल ओपनिंग भी थी, तो ये जो ओपनिंग थे वो डिसअपेयर हो जाएगी और उसमें न्यू टाइप की ओपनिंग आ जाएगी, दैट इज न्यू माउथ और एनस बन जाएगा from the on the left and right side. तो उसमें larva की जो बॉडी थी वहाँ पे जो एनल एंड माउथ की ओपनिंग थी वो रिप्लेस हो जाएगी न्यू ओपनिंग के साथ जो लेफ्ट एंड राइट साइड पे आएगी। और ये जो लेफ्ट साइड है वो लेटर स्टेज में ओरल सरफेस बन जाएगा और ये जो राइट साइड होती है वो बाद में अबोरल सरफेस बन जाएगा। देन यहाँ पे आप देख सकते हैं आर्म rudiment कैसा है, ये है आर्म rudiment फाइव और ये है metamorphosis के स्टेज पर आया हुआ larva. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो आर्म rudiment है वो ग्रो हो जाएंगे और ग्रो हो जाने के बाद यहाँ पे बाद में स्केलेटन फॉर्म हो जाएगा आर्म में, और स्केलेटन फॉर्म हो जाने के बाद इसमें रेडियल कैनल भी ग्रो हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है sea star और ये आर्म rudement है, ये ग्रो हो रही है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, रेडियल कैनल ग्रो हो जाएगा। Then first tube feet form हो जाएगी जो सिलोम की आउटग्रोथ से हो जाएगी। यहाँ पे फर्स्ट ट्यूब फीट फॉर्म हो जाएगी larva की, जो अटैचमेंट के लिए होती है सरफेस, जब वो चले और मूवमेंट करे। तो जब ये न्यू यंग वन बन जाएगा तब उसमें फर्स्ट ट्यूब फीट फॉर्म हो जाएगी जो सिलोम की आउटग्रोथ से बनती है। Then उसमें और भी ज़्यादा रीजनरेशन हो जाएंगे और लास्ट में ये एडल्ट बन के रेडी हो जाएगा, जो कुछ इस तरह दिखेगा, जो फाइव आर्म वाला पेंटामेरस और रेडियल सिमेट्रिकल होता है। तो फ्रेंड्स ये था embryogenesis of sea star, embryologic development of the sea star. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ में सब्सक्राइब करना ना भूलना।